हेलो वेलकम दोस्तों मैं हूँ किशू और आप देख रहा है राते बीटस और आज के इस वीडियो में हम आप सो बात करने वाले अपकमिंग स्मार्टफॉन के बारे में तो प्लीज वीडियो को भी ना स्किप के एंड तक देखे रहे हैं और आप हमारी चैनल पर नहीं हो तो यहां रहा है इसी मेह महिने में तो अब एक्जट ली देखते इसकी प्राइस क्या होती है क्या स्प्रेसिपिके संद देखने को मिलते हैं और यह एक्जटली कब लांच होता है यह वैसे तो एमिजोन पर अभी लेबल होने वाला है बहुत ही जल्द आप देखी सकते हो स्क होता हुआ देखेंगे इंडिया में तो दोस्तों बात करते हैं लिएल्य मी की तु है आप op छीटी दिए याल्य मी जीटी नियो इन दोनों में से कोई भी एक जपूर्श होता हुआ देखेंगे एम इस इम हमें महीने में और बात करते हUI इस फॉन की बैटरी की तो यहां पर जो बैटरी है वो है 4500 एमेज की और दोस्तों बात करते हैं इस फॉन के कैमेरे की तो यहां पर आपको 64 Megapixel का Quad Camera Setup भी देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों बात करते हैं अगले upcoming smartphone की तो यहां पर अगला upcoming smartphone है वो भी है Realme X7 Max तो यह भी हम साथ mid-may में launch होता हुआ देखेंगे तो दोस्तों बात करते हैं पर अगले upcoming smartphone की तो यहाँ पर Redmi 10 series जो यह वो launch होता हुआ देखेंगे इस mid-may में तो फ्रेंट्स यह Redmi 10i हो सकता है, Redmi 10 हो सकता है, Redmi 10a हो सकता है अब exactly देखते हैं यह कब launch होता है और किस price पर launch होता है और क्या specification देखने को मिलते हैं और दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर Poco की, तो Poco का भी और एक brand new phone जो हो launch होता हुआ देखेंगे हम इस mid-may में तो फ्रेंट्स यह Poco M3 5G phone जो हो launch होने वाला है इसी महिने में तो आपको Poco brand पसंदे तो थोड़ा सा वेट कीजिए यह इसी महिने में launch होता हुआ हम देखेंगे तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर अगले upcoming smartphone की तो है यहाँ जो अगला upcoming smartphone है वो है Infinix Hot 10S तो फ्रेंट्स बात करते हैं इस phone के processor की तो यहाँ पे जो processor है वो है Helio G85 processor और प्रेंट्स बात करते हैं इस phone की battery की तो यहाँ आप आपको 6000 MHz की battery भी देखने को मिल जाएगी तो दोस्तों बात करते हैं इहाँ पे iqoo की तो यहाँ पे iqoo Z3 जो वो बैटरी भी बेटरी भी देखने को मिल जाएगी और दोस्तों बात करते हैं यहां पर लास्ट अपकमिंग स्मार्टफॉन की तो यहां पर Google Pixel 5 5G जो यह वो इंडिया में लांच होने जा रहा है और यह Made in India होगा और फ्रेंट्स यह सायद हम इसी मत में लांच होता हुआ देखेंगे आप देखी सकते हो फोटो स्क्रीन पे अब एक्जर्टली देखती है कब लांच होता है और किस प्राइज पे लांच होता है तो दोस्तों यह था हमारा अपकमिंग स्मार्टफॉन का लिस्ट यानि कि इस मत में कॉनसे कॉनसे फॉन्ट यह वो लांच होने वाले इस में से कितने फॉन्ट यह वो लांच होगे थोड़ा बहुत रिसर्च करने के बाद जो रिजल्ट निकल के आता है उसके उपर यह में वीडियो बनाता हुआ और नोकिया, माइक्रो मैक्स, लावा यह जो जाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हुँ, ठेंक्स पर वाचिंग दिस में वीडियो जाच के इस वीडियो में इतने दोस्तों, ठेंक्यू सो मुच, बाइबा फ्रेंड्स